नमस्कार दोस्तों, welcome to study 24। Bihar DElEd entrance exam का रिजल्ट आ चुका है। हम लोग इस वीडियो में देखेंगे कैसे डाउनलोड करना है। मार्कशीट के साथ आ चुका है, स्कोर कार्ड के साथ। तो देखिए यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा, लिंक मैंने ओपन करके रखा है, डाउनलोड स्कोर कार्ड। तो इसको डाउनलोड करने के लिए दोस्तों क्या करना है, आपको आ जाना है रोजगार बिहार डॉट कॉम पे। ठीक है, रोजगार बिहार डॉट कॉम पे आपको सारा जानकारी उपलब्ध भी है और डायरेक्ट लिंक भी उपलब्ध है डाउनलोड करने के लिए। तो यहाँ पे जैसे ही आते हैं तो देखिए सबसे पहले आपको डेली न्यू अपडेट के सेक्शन में देखने को मिल जाएगा Bihar DElEd entrance exam result score card. तो इसी पे आपको क्लिक कर लेनी है, पूरी डिटेल आपके सामने खुल जाएगी, जैसे कि कब ऑनलाइन हुआ था, कब परीक्षा हुआ था, कौन सा शिफ्ट में परीक्षा हुई थी और इसके साथ कितना एज लिमिट है, कितना एप्लीकेशन फ़ीस लगा था और इसके साथ एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस कितनी थी और सीटें कितनी थी, सारा जानकारी यहाँ पे उपलब्ध है। कौन से सब्जेक्ट से कितना क्वेश्चन पूछा गया था, ये सारा जानकारी यहाँ पे उपलब्ध है। इसके साथ साथ कॉलेज में एडमिशन लेने के बाद आपका फीस कितना लगेगा। अगर सरकारी की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि सरकारी कॉलेज के लिए यहाँ पे लिंक दिया गया है। इस पे क्लिक करते ही आपको सरकारी कॉलेज का जो फीस लगता है, किस किस चीज़ में कितना पैसा लगेगा, इसकी पूरी ऑफिशियल नोटिफिकेशन के साथ दिखाई गई है। तो इसको डाउनलोड करके भी आप लोग देख सकते हैं। इसके अलावा प्राइवेट कॉलेज में अगर आपका एडमिशन होगा तो कितना पैसा लगेगा, इसके बारे में भी बताया गया है। हेल्पलाइन नंबर भी दी गई है और रिजल्ट डाउनलोड करने के लिए डायरेक्ट लिंक भी यहाँ पे दिया गया है। तो देख सकते हैं रिजल्ट स्कोर कार्ड के लिए डाउनलोड पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं ये लिंक ओपन हो जाती है। यहाँ पे आपको अपना आवेदन संख्या डालना है, एप्लीकेशन नंबर और जन्म तिथि सेलेक्ट करके डाल देनी है। जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है उसे आगे पीछे करके सेलेक्ट करके डाल देंगे। ठीक है, डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए एप्लीकेशन नंबर है, डालकर यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे आपको आपका एप्लीकेशन नंबर दिखाई देगा, नाम दिखाई देगा और यहाँ इसके नीचे डाउनलोड का ऑप्शन आपको दिखाई देगा। तो बस इसी पे आपको क्लिक कर लेनी है, आपका स्कोर कार्ड आपके सामने खुल जाएगा। यहाँ पे आपको आपका एप्लीकेशन नंबर, रोल नंबर, नाम, फादर नेम और जन्म तिथि भी दिखाई देगी। साथ में आपकी जेंडर क्या है, महिला पुरुष, मेल फीमेल, वो आपको दिखाई देगा। आपकी कैटेगरी कितनी है वो दिखाई देगा और उसके बाद आपका अंक कितना आया है वो आपको दिखाई देगा। देख सकते हैं यहाँ पे नंबर दिखाई दे रहा होगा। हालांकि मैं पर्सनल इन्फॉर्मेशन को थोड़ा सा ब्लर कर दिया हूँ, ये यूट्यूब के पॉलिसी के अंतर्गत ही है। और यहाँ पे देखिएगा तो ओवरऑल रैंक भी आपको दिखाई देगी और आपके कैटेगरी के अनुसार आपका रैंक क्या है वो दिखाई देगा। और ये और ज़्यादा कुछ नहीं है इसमें। तो यही है आपका स्कोर कार्ड, इसको आपको रखना है। जब काउंसलिंग की डेट आएगी तो आपको काउंसलिंग में ये मांगा जाएगा। ठीक है, तो इसके लिए इसको आपको सुरक्षित प्रिंट करके रख लेना है।
और रिजल्ट दोस्तों 18/10/2022 को ही आई है, तो आप इस प्रकार से अपना रिजल्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों जल्दी से रोजगार बिहार डॉट कॉम को खोलिए और आप अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं बिल्कुल आसानी से डायरेक्ट लिंक से। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा, तो ज़्यादा से ज़्यादा Share कर दें, चैनल को Subscribe कर लें अगर अभी तक Subscribe नहीं किया है तो। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।